हम एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनती हुई देख करके और एक कॉल ऑप्शन की खरीदारी कर बैठते हैं, या फिर एक बड़ी रेड कैंडल बनती हुई देख करके एक पुट ऑप्शन की खरीदारी कर सकते। उन्होंने एक 50 लाख रुपए का 50 लाख रुपीस का कार लोन ले रखा है, एक 2 करोड़ रुपीस का बिजनेस लोन ले रखा है, एक 50 लाख रुपीस का होम लोन ले रखा है, उनके क्रेडिट कार्ड के बिल्स हैं ट्वेल्व, 12 लाख रुपीस के। अब आप, अब आप किस पर पैसा लगाओगे? अगर हम आइस को होल्ड करके रखेंगे तो वो डाइल्यूट होती रहेगी, डाइल्यूट होती रहेगी तो हमारा पैसा जाता रहेगा। इस बार तो मैं चारपाई लेके आया हूं और आराम से बिछा के ये चारपाई यहां सो रहा हूं, आपको जो करना है वो कर लो। सभी को नमस्कार है, सभी को अभिनंदन है। कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद करते हैं सभी लोग अच्छे हैं और जीवन का आनंद ले रहे हैं। मेरा नाम है Dr. Vinay Prakash Tiwari और आज मैं बात करने वाला हूं उन सारे ऑप्शन बायर्स से जो ऑप्शन के छोटे प्रीमियम्स खरीद कर बड़ा trader, बड़े इन्वेस्टर और अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ अचीव करना चाहते हैं। जी हाँ, मैंने भी किया है और पिछली टॉक में हमारी बहुत सारी बातें हुई थी जब मैंने आपको अपनी trading जर्नी के बारे में, अपनी लाइफ जर्नी के बारे में बताया था और आपके बहुत सारे कमेंट्स आए थे, उसके लिए आप सभी लोगों को बहुत सारा प्यार। चलिए बातें करते हैं कि मैंने एज ऑप्शन बायर खुद का माइंडसेट कैसा बनाया, खुद की साइकोलॉजी कैसे बनाई जिससे कि मुझे option buying में सफलता मिल पाई। option buying करते वक्त लोगों का सोचना ऐसा होता है, लोगों का समझना ऐसा होता है कि छोटे प्रीमियम्स होते हैं तो हमारा रिस्क बहुत छोटा होता है और रिवॉर्ड हमको बहुत बड़े मिलने के चांसेस होते हैं। तो option buying करते वक्त कभी भी बहुत सारी बातों का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी होता है। अगर हम इन बातों का ख्याल नहीं रखेंगे तो ये छोटे-छोटे प्रीमियम्स हर बार ज़ीरो होते होते हमको दीमक की तरह खा जाएंगे। एज अ ऑप्शन बायर सबसे पहला जो नियम है उस नियम से बात करता हूं। कहते हैं कि जीवन में अगर आपको सबसे Successful Trader कहलाना है तो कोई भी trader, कोई भी इन्वेस्टर अपने जीवित रहते या जिंदा रहते Successful Trader नहीं कहला सकता, क्योंकि उसकी एक गलती कभी भी उसका सारा का सारा पैसा वाइप आउट कर सकती है। इसलिए जब आप trade करते करते, इन्वेस्ट करते करते बहुत सारा पैसा बना के और उसी तरीके से एक लिगेसी अपनी आने वाली पीढ़ी के लिए छोड़ के चले जाते हैं तो आपके जाने के बाद लोग आपको Successful Trader कहते हैं। अब, अब की बात करते हैं हम लोग कि एज अ ऑप्शन बायर जब मैं बाइंग करता हूं तो मुझे क्या-क्या चीजें ख्याल रखनी पड़ती हैं। मैंने ज्यादातर लोगों से सुना है, लोग मुझसे बातें करते हैं, कहते हैं कि सर मैंने, मैं बाइंग करके पोजीशंस को होल्ड कर लिया है या होल्ड करके पोजीशन से हम बहुत बड़ा पैसा बना सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। पहला नियम है, हमको ऑप्शंस की पोजीशंस को कभी भी होल्ड नहीं करना है। This is kind of ice. Ice कैसी होती है? अगर हम आइस को होल्ड करके रखेंगे तो वो डाइल्यूट होती रहेगी, डाइल्यूट होती रहेगी तो हमारा पैसा जाता रहेगा। कई बार हम फ्राइडेज को पोजीशन को होल्ड कर लेते हैं और मंडे तक के लिए रखते हैं, वो दो दिन हम अपना पैसा वेस्ट करते हैं। अगर बाजार गैप अप या गैप डाउन ओपन नहीं हुआ और पोजीशन हमारे फेवरेबल नहीं है तो टाइम वैल्यू जाती है। दूसरा नियम, ऑप्शन का जो बायर होता है ना, वो कबड्डी का रेडर होता है। कबड्डी का खेल तो आप जानते ही होंगे, एक तरफ रेडर होता है और दूसरे तरफ ढेर सारे डिफेंडर्स होते हैं। तो जब रेडर रेड करने जाता है, डिफेंडर्स के पाले में जाता है, तो सोचिए कि एक रेडर है जो कबड्डी कबड्डी बोलते हुए गया डिफेंडर्स के पाले में। अब डिफेंडर्स ने उसको घेर रखा है। अब वो रेडर कहता है कि इस बार तो मैं चारपाई लेके आया हूं और आराम से बिछा के ये चारपाई यहां सो रहा हूं, आपको जो करना है वो कर लो। अब आप बताओ ऐसे केस में डिफेंडर्स उस रेडर का क्या करेंगे? अगर आप ऑप्शन के बायर हैं तो आप रेडर हैं और जो डिफेंडर्स हैं ना वो राइटर्स हैं, जिनकी फौज खड़ी है। किसके लिए? आपको दबोच लेने के लिए, आपके पूरे प्रीमियम को दबोच लेने के लिए। अब आप किसी पोजीशन को लेकर के होल्ड करके बैठ जाएंगे तो उस पोजीशन को राइटर्स पूरी तरीके से आपकी पोजीशन को ट्रैप करके गायब कर देंगे और आपका प्रीमियम हो जाएगा जीरो। तो कभी भी हमेशा इस बात का ख्याल रखिएगा कि पोजीशन को वापस से फिर से वही कंक्लूजन की होल्ड नहीं करना है। अब कई सारे ट्रेडर्स ऐसा सोचते हैं कि हम आउट ऑफ द मनी के बहुत सारे छोटे प्रीमियम्स खरीद करके और वहां से ढेर सारा पैसा बना सकते हैं। जब आप ऑप्शन के टेक्निकलिटीज में जाएंगे, जब आप देखेंगे कि इमेजिनरी लाइन जो होती है वो दो स्ट्राइक प्राइसेस के बीच में होती है, उन दो स्ट्राइक प्राइसेस के बीच में जिन पर, जिस पर कि मार्केट प्राइस चल रहा होता है, तो वहां से जब आप आउट ऑफ द मनी की तरफ जाते हैं, यानी कि कॉल साइड में उस इमेजिनरी लाइन के नीचे और पुट साइड में उस इमेजिनरी लाइन के ऊपर, जब इन प्रीमियम्स को देखते हैं तो उन टेक्निकलिटीज में जब आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि वहां पर कोई इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती है। इसको टेक्निकल भाषा में नहीं, मैं आम भाषा में समझाने की कोशिश करता हूं। मैं एक उदाहरण देता हूं। सपोज करिए कि दो तरह के लोग हैं, मिस्टर ए और मिस्टर बी। उन्होंने आपको ऑफर किया कि आप मेरे बिजनेस में पैसा लगाइए। मिस्टर ए का जो बैंक बैलेंस है वो फाइव लाख रुपीस है और मिस्टर बी का जो बैंक बैलेंस है वो वन करोड़ रुपीस है। अब हम क्या करते हैं, हमारा, हमारी टेंडेंसी, ह्यूमन साइकोलॉजी क्या है भैया, जिसके पास ज्यादा पैसा है उसके बिजनेस में अगर हम पैसा लगाएंगे तो वो हमको बहुत सारा रिटर्न दे सकता है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि आप किसके बिजनेस में पैसा लगाओगे, तो ऑब्वियसली आप मिस्टर बी के बिजनेस में पैसा लगाने की बात करेंगे। लेकिन जब हम इसको डीपली समझने की कोशिश करें, अब मैं आपको बताता हूं कि मिस्टर ए का जो बैंक बैलेंस है फाइव लाख रुपीस, उस बैंक बैलेंस पर ना उनके पास कोई कार लोन है, ना होम लोन है, ना बिजनेस लोन है, ना ईएमआई है, ना कोई क्रेडिट कार्ड का लोन है। मतलब वो पूरा फाइव लाख रुपीस कोर उनके बिजनेस का पैसा है। और जो मिस्टर बी है, उन्होंने एक पचास लाख रुपए का, फिफ्टी लाख रुपीस का कार लोन ले रखा है, एक टू करोड़ रुपीस का बिजनेस लोन ले रखा है, एक फिफ्टी लाख रुपीस का होम लोन ले रखा है, उनके क्रेडिट कार्ड के बिल्स हैं ट्वेल्व, ट्वेल्व लाख रुपीस के। अब आप, अब आप किस पर पैसा लगाओगे? तो अब आप तुरंत सोचोगे कि नहीं, मिस्टर बी वाले पर पैसा ना लगा के हमको मिस्टर ए पर पैसा लगाना है। क्यों? क्योंकि मिस्टर ए के पास सरप्लस पैसा है। सरप्लस पैसा।
ये सरप्लस पैसा मिस्टर ए को हमेशा हेल्प करेगा ज्यादा ग्रो करने में। तो ऐसा ही ऑप्शन होता है जो आउट ऑफ द मनी होते हैं, जब वहां पर इंट्रिंसिक वैल्यूज नहीं होती हैं तो इसका मतलब उन प्रीमियम्स के पास सरप्लस पैसा नहीं है, और जो इन द मनी के प्रीमियम्स होते हैं उन प्रीमियम्स के पास सरप्लस पैसा है, सरवाइव करने का पैसा है। आप देखते होंगे, आप, आप जब trade करते होंगे, कई बार ऐसा होता है कि आपने एक trade इनिशिएट किया, अब सपोज करिए कि मार्केट वहां से 30 पॉइंट्स ऊपर गया और वापस उसी लेवल पे आ गया जहां से आपने trade को इनिशिएट किया था। ऐसे में कई बार आपके साथ ये होता होगा कि बाजार 30 पॉइंट्स ऊपर जाके वापस उसी लेवल पर आ गया, लेकिन जो आपका प्रीमियम है, जो आपने कॉल ऑप्शन खरीद रखा है, उसकी वैल्यू डाउन हो गई, यानी कि आपका जो टोटल प्रॉफिट लॉस है वो लॉस में चल रहा है। जब आपने trade शुरू किया तो उसी, वो जीरो लेवल था, अभी मार्केट उसी लेवल पर है लेकिन वो लॉस में चल रहा है। आप सोचते रहते हैं ऐसा क्यों होता है, ऐसा टाइम वैल्यूज के कारण होता है। जब हम आउट ऑफ द मनी के प्रीमियम्स लेते हैं तो ये समस्या हमारे साथ आती है और धीरे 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 करके ये प्रीमियम्स डाइल्यूट होकर जीरो होते चले जाते हैं। तो हमको क्या करना है, हमको जब भी सिलेक्शन करना है वो इन द मनी के प्रीमियम्स का करना है। मैं पर्सनली इन द मनी के प्रीमियम्स को करता हूं और इन, इन द मनी के प्रीमियम्स को जो स्ट्राइक प्राइस जिस पर बाजार चल रहा है, जिस भी स्ट्राइक प्राइस के करीब चल रहा है, आप उससे जनरली दो स्ट्राइक प्राइस पीछे की तरफ इन द मनी जाएंगे तो आपको सबसे सटीक और जेन्युइन स्ट्राइक प्राइस मिलेगी जिसका सिलेक्शन आप कर सकते हैं, चाहे कॉल साइड में चाहे पुट साइड में। अब समस्या क्या होती है, समस्या ये होती है कि जब हम इन आउट ऑफ द मनी के प्रीमियम्स को खरीदते हैं, उनको होल्ड करते हैं, तो वहां सिर्फ टाइम वैल्यूज होती है। आप कभी एक्सपेरिमेंट करिएगा, मैं आपको एक एक्सपेरिमेंट बताता हूं, एक होमवर्क देता हूं इस बार, इस होमवर्क को करके और हमको बताइएगा भी कि कैसा हुआ। जब भी मार्केट एक्सपायर होगा, एक्सपायर होने के बाद जिस भी प्राइस पर बाजार एक्सपायर हुआ, इसको ख्याल करिएगा, जिस भी प्राइस पर बाजार एक्सपायर हुआ उस प्राइस को देखिएगा कि वो प्राइस कौन सी दो स्ट्राइक प्राइसेस के बीच में है। अब आप देखेंगे तो उस प्राइस के आउट ऑफ द मनी के तरफ के जितने भी प्रीमियम्स हैं वो ऑलरेडी जीरो हो चुके हैं, ये सबको पता है। तो चाहे वो कॉल साइड में उसके नीचे की बात करें इमेजिनरी लाइन के, और पुट साइड में इमेजिनरी लाइन के ऊपर की बात करें, वो सब जीरो हो चुका है। लेकिन इन द मनी के प्रीमियम्स का क्या होता है, मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं, इसको ध्यान से सुनिएगा। सपोज करिए कि बाजार 17,454 पर क्लोज हुआ है और इसका मतलब यह हुआ कि 17,450 का जो प्रीमियम है वो 4 रुपीस बचेगा। 500 जीरो हो जाएगा कॉल साइड में, 550 जीरो हो जाएगा, 600 जीरो हो जाएगा, इसके नीचे के सारे जीरो हो जाएंगे। पुट साइड में 450 जीरो हो जाएगा, 400 जीरो हो जाएगा, 350 जीरो हो जाएगा और उसके ऊपर के सारे प्रीमियम जीरो हो जाएंगे। लेकिन जो वैल्यूज बचेगी उनका क्या? जब आप 17,454 की बात कर रहे हैं तो 54 कॉल साइड में 450 से जितने भी रुपए ऊपर है, कितने रुपए ऊपर है? 4 रुपीस ऊपर है, तो उस 17,450 पर उतना ही प्रीमियम बचेगा जितना कि ये डिफरेंस है।
इसका एक्सपेरिमेंट आप करिएगा, यानी कि अगर मैं सीधी बातों में कहूं तो मार्केट प्राइस में से आप कॉल साइड में स्ट्राइक प्राइस को माइनस कर दीजिएगा, इतना ही प्रीमियम बचता है। इसी तरीके से पुट साइड में नोट कर लीजिए, पुट साइड में स्ट्राइक प्राइस में से मार्केट प्राइस को माइनस कर दीजिएगा, इतना ही प्रीमियम बचता है। इसी प्रीमियम की वैल्यू को हम इंट्रिंसिक वैल्यू कहते हैं। यही कारण है कि इसके पीछे के जो भी प्रीमियम्स होते हैं मार्केट में कभी भी इन स्ट्राइक प्राइसेस पर जीरो नहीं होते हैं। तो इस एक्सपेरिमेंट को जब आप करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो इन द मनी के स्ट्राइक प्राइसेस हैं उनके पास इंट्रिंसिक वैल्यू बचती है और वो इसी कारण से जीरो नहीं होते। तो ये हमेशा आपको हेल्प करते हैं ग्रो करने में, स्टेबल रखने में आपके प्रीमियम्स को। अब अगली बात पर चलता हूं मैं। अगली बात जो हम करने वाले हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट है वाइल आप ऑप्शन के ट्रेडर हैं। ये बात है साइकोलॉजी से रिलेटेड। साइकोलॉजी हमारी क्या होती है? हम जब कोई भी trade करने जाते हैं या कोई भी trade इनिशिएट करने जाते हैं तो कैंडल्स को देखते हैं या फिर किसी भी तरीके से बाजार को देखते हैं तो वो trade हमको एक्साइट करता है। एक्साइट करने का मतलब कि हम एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनती हुई देख करके और एक कॉल ऑप्शन की खरीदारी कर बैठते हैं, या फिर एक बड़ी रेड कैंडल बनती हुई देख करके एक पुट ऑप्शन की खरीदारी कर, कर देते हैं। लेकिन हमको इस बात का ख्याल रखना, साइकोलॉजी इस बात का ख्याल रखना बेहद जरूरी है कि हमेशा trade करने से पहले, किसी भी trade को इनिशिएट करने से पहले उस trade का फुल प्रूफ प्लान आपके पास होना चाहिए। फुल प्रूफ प्लान कहने का मतलब क्या है? सपोज करिए कि कोई सिपाही है जो जंग लड़ने जा रहा है, तो ऐसा नहीं है कि वो जंग लड़ने के लिए रैंडम जंग में कूद जाएगा और रैंडम लड़ाइयां करनी शुरू कर देगा। नहीं, उसकी एक स्ट्रेटेजी होती है, उसकी एक प्लानिंग होती है। कोई खेल है, क्रिकेट का खेल है, ग्यारह प्लेयर्स खेल रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो इलेवन प्लेयर्स ऐसे गए और खुद बैटिंग बॉलिंग करना शुरू कर दिए। नहीं, उनका एक कप्तान होता है, उनका एक कोच होता है जो मिलकर स्ट्रेटेजी बनाते हैं। आज इस तरह की पिच पर, इस तरह के एटमॉस्फेयर में ऐसा खेलना है। वैसा ही बाजार भी रिएक्ट करता है। हम बाजार में रैंडम ट्रेड्स लेकर के कभी Successful Trader नहीं बन सकते। तो मैंने जो किया है, मैं रोज सुबह option chain को देख करके मैं एक प्लान करता हूं, उसमें ओपन इंटरेस्ट और उसमें वॉल्यूम्स को देख करके मैं एक प्लान बनाता हूं, जो मेरा प्लान ऑफ एक्शन होता है। जहां पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट या हाईएस्ट वॉल्यूम कॉल साइड में सबसे बड़ी होती है, मैं उसको मानता हूं कि इस स्ट्राइक प्राइस के ऊपर दिन का हाई होएगा कहीं आसपास।
और जहां पर सबसे ओपन बड़ी ओपन इंटरेस्ट और बड़ी वॉल्यूम पुट साइड में होती है, मैं ये मानता हूं कि इस स्ट्राइक प्राइस के नीचे दिन का लो होगा। अब मैं इंतजार करता हूं उस पर्टिकुलर हाई का या उस पर्टिकुलर लो का, और उनके बीच में भी कुछ डाइवर्जेंस की स्ट्रेटजीज का, यानी बीच-बीच में हर एक स्ट्राइक प्राइस से मार्केट कितना मूव हो सकता है उसको ऑब्जर्वेशन करते करते हम इंतजार करते हैं और इस इंतजार के बाद उस वैल्यू का वेट करते हैं और उस वैल्यू से trade इनिशिएट करते हैं। यानी कि एक सुबह 9:30 AM होते होते मेरे पास मेरा प्लान ऑफ एक्शन है और मैं उसी प्लान ऑफ एक्शन को एग्जीक्यूट करता हूं, ना कि मैं बाजार में कोई रैंडम trade लेता हूं। तो रैंडम trade ले लेने से हम ट्रेडर नहीं बन सकते, हम बड़े ट्रेडर नहीं बन सकते। जैसे कि आपका बच्चा है या आपके पड़ोस का बच्चा है, वो क्रिकेट खेल रहा है और उसको क्रिकेटर बनना है, तो अगर उसको क्रिकेटर बनना है ना, तो उसको क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी क्रिकेट खेलने की। ऐसा नहीं है कि वो गली में कल चार बच्चों दूसरे बच्चों के साथ क्रिकेट खेल रहा था, परसों जाके दूसरी गली में क्रिकेट खेल रहा है और दो साल तक ऐसे ही खेल रहा है, चार साल तक ऐसे ही खेल रहा है। ऐसे क्रिकेट खेलने से कोई क्रिकेटर नहीं बन सकता। ऐसे ही आप आज किसी अदर स्ट्रेटेजी पे trade कर रहे हैं, कल किसी अदर स्ट्रेटेजी पे trade कर रहे हैं, चार दस तरह की अलग-अलग स्ट्रेटेजीज पर trade कर रहे हैं। ऐसे trade करने से आप ट्रेडर नहीं बन सकते। अगर आपको सचिन तेंदुलकर बनना है, अगर आपको विराट कोहली बनना है, तो इस बात का हमेशा ख्याल रखिए कि आपको उनकी तरह मेहनत भी करनी पड़ेगी। सब कुछ सेक्रीफाइस करके, सब कुछ त्याग करके, सिर्फ एक फोकस, एक गोल। क्या गोल? कि मुझे एक Successful Trader बनना है और Successful Trader बनने के लिए मुझे जो करना होगा मैं करूंगा। एक पर्टिकुलर strategy जिसके पीछे हम कंटिन्यूअसली मेहनत करें। हजार strategy सीखने से बेहतर है एक strategy का मास्टर बन जाइए। हम एक दिन में, ये trading कोई स्विच नहीं है, कोई स्विच नहीं है कि हम, हमारा, हमने कोई स्विच ऑन किया और कल से हम ट्रेडर बन गए, कल से हमारे trade सक्सेसफुल होने लगे। दो चार पांच trade ले लेने से, अच्छे चले जाने से कभी ओवर एक्साइटेड या खुश मत होइए। दो चार पांच लॉसेस हो जाने से कभी दुखी मत होइए। एक ट्रेडर जो होता है ना, वो ट्रेडर कैसा होता है, एकदम भयंकर वाला कर्मवीर योद्धा होता है। हमको किसी मोटिवेशन या मोटिवेशनल स्पीकर की जरूरत नहीं है। अगर हम खुद से खुद के बारे में सोचें तो हम अपने आप में ही इतने ज्यादा मोटिवेटेड हैं। क्यों? क्योंकि हम क्या करते हैं, शुरुआत मैंने भी किया है, शुरुआत के दिनों में हम क्या करते हैं, हम लॉसेस करते हैं। आज लॉस हुआ, कल फिर उसी जोश के साथ उठ के खड़े होंगे, फिर एक trade लेंगे, कल फिर लॉस हुआ। ऐसे करते करते हम सालों वो प्रयास करते रहते हैं एक अच्छा ट्रेडर बनने के लिए। तो हम खुद ब खुद अपने आप में ही एक ऐसी ऐसी शख्सियत है जिसके पास कर्म करने की क्षमता है, जिसके पास उस लॉस को सहन करने की क्षमता है और जिसके पास ये एक होप है, एक उम्मीद है कि हम आगे चल के एक अच्छे और एक बड़े trader बनेंगे। बस हमको करना क्या है, हमको अपने प्रयासों को जारी रखना है, कंटिन्यूअस रखना है, सतत रहना है। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। ऐसे ही सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जीवन का आनंद लेते रहिए। कभी मौका मिला तो फिर अगली वीडियो में आपसे जरूर मुलाकात करूंगा।
क्योंकि आपने ये टॉक देखी है, इसका मतलब है कि आप अपने जीवन में सही skills के जरिए पैसा कमाना चाहते हैं और सक्सेसफुल बनना चाहते हैं, चाहे कंपाउंडिंग के कॉन्सेप्ट्स हो या फिर स्टॉक एनालिसिस करना या फिर इन्वेस्टमेंट के बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझना, इन सब में आपकी मदद करता है josh Talks का Josh Talks English speaking app. यहाँ पर आपको मिलती है पर्सनलाइज्ड क्विजेज, यहाँ पर आपको मिलती है ढेर सारी एक्सरसाइजेज और साथ में सबसे इंपॉर्टेंट आपको मिलती है एक ऐसी कम्युनिटी जो आपको हेल्प करेगी फाइनेंस से रिलेटेड टॉपिक्स को बड़े आसान तरीके से समझने में। तो देर किस बात की, अभी डाउनलोड करिए Josh Talks English speaking app और लीजिए अपनी फाइनेंशियल फ्रीडम की तरफ पहला कदम।